Hello friends, welcome back to my channel. तो aaj hum bat karenge हमारे छोटे हेयर्स जिनकी hair ग्रो नहीं होते हैं, वो होम रेमेडी क्या यूज़ कर सकते हैं, डे बाय डे आपके hair लॉन्ग होने शुरू हो जाएंगे। तो इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। देखिए, छोटे hair होते हैं, स्मॉल hair होते हैं, शोल्डर तक लेंथ होती है, कुछ हद तक वो संभालने इजी रहते हैं, बट अगर आप उनको स्टाइलिश वे से करें, जूड़ा करें, बन करें, पोनी करें, वो उतने स्टाइलिश नहीं लगते जितने कि long hair लगते हैं। तो long hair अगर आपके बच्चे हैं, अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल हैं, ऑफिस गोइंग गर्ल होते हैं, अगर आपके hair एटलीस्ट कमर तक भी हैं तो उतने भी अच्छे लगते हैं। ज़्यादा छोटे hair अच्छे नहीं लगते हैं, किसी आउटफिट के साथ भी आप उसको अच्छे से मैनेज नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए होम रेमेडी है अदरक। अदरक का रस हमें चाहिए जो कि डे बाय डे आपके हेयर्स को ग्रो होने में मदद करेगा। तो हमें क्या कर लेना है, हमें एक अदरक का टुकड़ा ले लेना है अकॉर्डिंग टू hair, अपने hair के हिसाब से उसका बना लेना है पेस्ट। और पेस्ट बनाने के बाद उसको हमने आ, उसका जूस निकाल लेना है, पानी निकाल लेना है। उसके बाद हमें छोटा सा एक ट्रिक चाहिए है, ये हमारा है जैतून का तेल जिसको हम बोलते हैं फिगारो का, और ये हर एक क्वांटिटी में आपको अवेलेबल मिल जाएगा मार्केट में। तीन से चार साइज इसके आते हैं। इसको तो बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। इसको अदरक के रस में मिलाकर अपने स्कैल्प के ऊपर लगाना है कॉटन की मदद से, बहुत आराम से। लेकिन उससे पहले अगर आप चेक ज़रूर कर लीजिए आपको ईचिंग तो नहीं हो रही है। अगर नहीं हो रही है तो आप बीस से पच्चीस मिनट छोड़ सकती हैं। अगर आपको बाई चांस कोई ईचिंग होती है तो आप बाकी हेयर्स पर लगा लीजिए, रूट्स को छोड़ दीजिए। और ये याद रखिए कि एंड तक ज़रूर बालों के ये लगेगा, ताकि हमारे दो मुँह बाल होते हैं वो भी हट जाएंगे और हमारी हेयर फॉल की प्रॉब्लम हट जाएगी, डैंड्रफ की प्रॉब्लम हट जाएगी। जब इतनी सारी प्रॉब्लम हट जाएंगी तो हमारे hair ग्रो ज़रूर होंगे और डेफिनेटली होंगे। अगर आप इस रेमेडी को यूज़ करते हैं डे बाय डे, आप इसको लगातार यूज़ कीजिए, एक से दो महीना आपको फ़र्क ज़रूर महसूस होगा। Thank you so much for watching my video.